Hi everyone, I wish कि आप सब बहुत अच्छे हैं और हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Canada के बारे में। एक बहुत ही बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है IRCC की तरफ से। IRCC ने ये अनाउंस किया है कि अगर आप स्टूडेंट हो और आप वर्कर हो, अगर आपके पास Canada का वीज़ा है और आप Canada ट्रैवल करना चाहते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि आपका मेडिकल एग्ज़ाम Expire नहीं होना चाहिए। अगर आपका मेडिकल एग्ज़ाम Expire हो चुका है तो आपका वीज़ा ट्रैवल करने के लिए वैलिड नहीं है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है ट्रैवल करने से पहले कि आपका मेडिकल एग्ज़ाम अपडेट होना चाहिए और वो Expire नहीं होना चाहिए, तभी आप ट्रैवल कर सकते हैं। तो मैं ये न्यूज़ आपको ऑनलाइन दिखाकर एक्सप्लेन कर देता हूँ, उसके बाद आपको सब कुछ ईजिली समझ में आ जाएगा। सो, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो, ये है Canada इन इंडिया का ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट और इन्होंने तीन ट्वीट्स किए हैं आपको अपडेट करने के लिए और ये स्टूडेंट्स और वर्कर्स के बारे में है। तो हम पढ़ लेते हैं एग्जैक्टली उन्होंने क्या अपडेट किया है ताकि आपको समझ में आ जाए। You must have a valid medical examination prior to travelling to Canada, यानी कि आपके पास जो आपने मेडिकल एग्ज़ाम कराया था वो वैलिड होना चाहिए आपके Canada ट्रैवल करने से पहले। If your medical has expired your visa is not valid for travel, यानी कि अगर आपका मेडिकल एग्जामिनेशन Expire हो चुका है तो आपका वीज़ा वैलिड नहीं है ट्रैवल करने के लिए। यानी कि बहुत क्लियर है, अगर आपका मेडिकल जो एग्जामिनेशन है वो अभी भी वैलिड है तो आप ट्रैवल कर सकते हैं। अगर वो Expire हो गया है तो जो आपके पास वीज़ा है जिसकी थ्रू आप जा सकते हो वो वीज़ा अब वैलिड भी नहीं है क्योंकि आपका मेडिकल जो एग्ज़ाम है वो एक्सपायर्ड हो चुका है। दूसरा इन्होंने ट्वीट किया है, पहले देख सकते हैं ये तीन दिसंबर की लेटेस्ट अपडेट है आप सभी के लिए, तो इसको फॉलो करना होगा आपको। और आगे दूसरा ट्वीट उन्होंने किया है कि Your medical exam results are good for 12 months only from the date your medical was assessed, not the date of your original exam. तो इस बात का आपको ध्यान रखना है हमेशा कि जब भी आप Canada के लिए मेडिकल एग्जाम कराते हैं तो वो 12 महीने यानी कि एक साल तक के लिए वैलिड होता है। और ये ध्यान रखना है कि वो वैलिड Canada इस तरह से मानता है कि जिस दिन वो आपका असेस किया गया है आई IRCC द्वारा, ये नहीं है कि जिस दिन आपका मेडिकल एग्ज़ाम हुआ था उस दिन की डेट आप मानेंगे नहीं, बल्कि जिस दिन आपने सबमिट किया था और IRCC ने असेस किया था उस डेट को वो काउंट करते हैं आपके मेडिकल एग्ज़ाम को लेकर। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और जो लास्ट ट्वीट इन्होंने किया है वो पढ़ लेते हैं। If your visa has been put on administrative hold, please wait four weeks after your second medical exam before travelling. तो इसका सिंपल सा मतलब है कि अगर आपका किसी भी रीज़न से यानी कि एडमिनिस्ट्रेटिव रीज़न की वजह से आपका वीज़ा अगर होल्ड पे डाला गया है तो आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप सेकंड मेडिकल एग्ज़ाम कराओगे तो आपको चार वीक तक वेट करना है ट्रैवल करने से पहले, यानी कि आप जब सेकंड मेडिकल एग्जाम कराओगे उसके बाद आपको चार वीक्स का वेट करना है, उसके बाद ही आपको ट्रैवल करना है अगर आपका एडमिनिस्ट्रेटिव होल्ड पर वीज़ा डाल दिया गया है। तो ये जो बहुत बड़ी अपडेट है वो आपको जानना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज अगर आप ट्रैवल करते हो, गलती से आपको लगता है कि आपका मेडिकल एग्जाम एक्सपायर हो गया बट स्टिल आप ट्रैवल कर रहे हो तो आपका वीज़ा वैलिड नहीं है, आपको वापस भेज दिया जाएगा। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है और ये बहुत बड़ी अपडेट है। सो प्लीज़ जो भी स्टूडेंट्स हैं जो Canada जाना चाहते हैं और जो भी वर्कर्स हैं वर्क के लिए जाना चाहते हैं, आपको इस बात का ध्यान रखना है क्योंकि ये आप ही के लिए अपडेट है। सो अगर आपको ये ब्रेकिंग न्यूज़ अच्छी लगी, अगर आपको इससे नॉलेज मिलेगी, सो प्लीज़ इसको हमारे चैनल को लाइक करना, शेयर करना, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर करना ताकि आपको डेली Canada की वीडियोस देखने को मिलती रहे। अगर आपको Canada में Admission चाहिए बैचलर डिग्री में, मास्टर डिग्री में, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कीजिए, हम आपके Admission कराएंगे। अगर आपको पीआर चाहिए तो वो भी कराते हैं। अगर आपको Canada का spouse visa अप्लाई करना तो वो भी हम करते हैं। हम फ्रेंच लैंग्वेज भी सिखाते हैं, ielts की प्रेपरेशन भी कराते हैं। तो हमारे पास सारे सोल्यूशंस होते हैं, जस्ट आपको हमें कॉन्टैक्ट करना है, उसके बाद हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज़ आप हमसे इंस्टाग्राम, फेसबुक, लिंक्डइन, ट्विटर के थ्रू पूछ सकते हो। सारे लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं, आप सब चेक कर लीजिए एंड हमें कॉन्टैक्ट कीजिए, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। So thank you so much आपके कीमती टाइम का, बेस्ट ऑफ लक एंड हमेशा की तरह प्लीज़ अपना ध्यान रखिए।